डियर स्टूडेंट्स, आज के 10 नए टॉपिक्स आ चुके हैं, लेकिन उससे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि ये टॉपिक्स आप किस तरह से कर रहे हैं, इन्हें पढ़कर आप समझ भी रहे हैं या नहीं, ये ज़रूरी है जानना। चूँकि अगर आप सिर्फ रीडिंग दे रहे हैं तो काम नहीं चलेगा। इससे कंसर्न्ड ऑब्जेक्टिव भी आपको बनाने चाहिए। लूसेंट, क्रॉन सभी के स्पेशलाइज्ड ऑब्जेक्टिव के बुक्स आते हैं। लूसेंट का पहले से बहुत अच्छा बुक है, अब क्रॉन का भी आता है। तो आप कोई भी ऑब्जेक्टिव का अच्छा बुक जिसमें सिर्फ टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव्स हों, आप इन टॉपिक्स के ऑब्जेक्टिव ज़रूर बनाएं। सिर्फ पढ़ लेने से काम नहीं चलेगा। पिछले दिनों टेस्ट हो रहे हैं और ये पता चल रहा है कि अगर आप सिर्फ एक बुक या थोड़े लिमिटेड वर्जन से पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं। आपको 30 क्वेश्चंस में 20 प्लस करना है, 20 से कम स्कोर्स हो रहे हैं तो चिंताजनक बात है, और अगर कम हो रहे हैं तो फिर उन्हें आपको बढ़ाना चाहिए, बढ़ाने के प्रयास करना चाहिए। आपको हम बता दें कि सिर्फ 2-3 दिनों में आपका प्रोग्रेस, प्रोग्रेस दिख जाएगा अगर आप टॉपिक्स को अच्छे से पूरे मन से पढ़ाई करेंगे। देखिए, लूसेंट को लेकर अब मेरे मन में थोड़ी बहुत दुविधा आ गई है। लूसेंट वन लाइनर बुक है, स्पेशलाइज्ड बुक है railway, SSC जैसे exams के लिए, bpsc के लिए थोड़ा सा ये इनसफिशिएंट हो जाता है। हमारी मजबूरी है कि छात्रों के पास इस बुक का, अधिकतर छात्रों के पास ये बुक है और इसके अलावा वो दूसरा पढ़ना नहीं चाहते। सोचने लगते हैं, पूछने लगते हैं क्या कैसे पढ़ें, क्या ये बुक कैसी है, कैसा रहेगा। तो देखिए, एक बुक लूसेंट लेकर अगर आप पढ़ रहे हैं तो फिर बहुत ख़तरनाक स्थिति है। आपको कम से कम दो बुक रखना चाहिए, चूँकि एक से काम नहीं चलेगा, खासकर लूसेंट से। आप अगर लूसेंट रखे हुए हैं तो क्रॉन भी रखें। आपको एक बहुत शानदार बुक, बल्कि गाइड हम बता रहे हैं, पहले भी हमने आपको बताया है, यूनिक का गाइड, इलाहाबाद वाला यूनिक, बृजलाल आईपीएस वाला यूनिक जो ऑरेंज कलर का है, जिसका फेस, बहुत शानदार गाइड बुक है। प्राइस उसका ज़्यादा है, ये एक चिंताजनक बात है। कारण है प्राइस ज़्यादा होने की, वो 5 वॉल्यूम में आती है, आपको 5 अच्छे मोटे वॉल्यूम में मिलेगी, सब कुछ उसमें है, आपको सोचना नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करें, कहीं से भी थोड़ा सा मैनेज करें। यूनिक का गाइड बुक आपको रखना चाहिए अगर तैयारियों में थोड़ा सा आप कंसोलिडेशन चाहते हैं तो। अगर केवल लूसेंट से आप पढ़ रहे हैं तो नहीं काम चलेगा, हम आपको स्ट्रेट फॉरवर्डली कहेंगे। ये railway SSC जैसे exams के लिए ठीक है, SSC में भी नहीं चलेगा, railway जैसे exam में ये चल सकता है, स्टेट में SSC में चल सकता है, लेकिन आपको बुक्स अच्छे रखने चाहिए। आप यूनिक का पंद्रह सोलह सौ हालांकि इसके प्राइसेस हैं, तो ये सोच-, सोचने वाली बात है। आज से हम आपको यूनिक गाइड के पेज नंबर भी देने जा रहे हैं।
अब आपको हम इसके भी पेज नंबर दे रहे हैं ताकि आप ये समझें कि केवल लूसेंट से काम नहीं चलेगा, आपको एक और गाइड बुक क्राउन तो ज़रूर आप रखें, इसलिए कि क्राउन एकदम कॉन्साइज वे में है, छोटा सा गाइड बुक है, लेकिन आपको यूनिक गाइड बुक रखना चाहिए। बहुत शानदार गाइड है, प्राइस हालांकि उसके ज़्यादा हैं, 5 वॉल्यूम में वो आती है। तो आप ये ध्यान रखें, आपको थोड़ा सा अगर कंसोलिडेटेड फॉर्म में पढ़ना है तो थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करना होगा और पढ़ाई के घंटे भी बढ़ाने होंगे, स्टडी आवर्स को भी आप बढ़ाएं, इसलिए कि ऐसे काम नहीं चलेगा, अब टाइम निकलता जा रहा है। चलिए आज के 10 टॉपिक्स को करते हैं, जिसमें इस बार यूनिक गाइड के भी पेज नंबर दिए जा रहे हैं, जिनके पास है वो बड़ी अच्छी बात है। चलिए आज के ये 10 टॉपिक्स देखते हैं कौन से हैं। बड़े टॉपिक्स हैं, इसलिए आपको 2 दिन मिल रहा है, कल नहीं अब परसों आएगा जो नेक्स्ट 10 टॉपिक होगा। चलिए पहला टॉपिक है महाजनपद युग। देखिए इस पर हम लोग 30 क्वेश्चंस भी करेंगे। महाजनपद युग और मगध साम्राज्य आपको करना है। देखिए लूसेंट में महाजनपद युग दिया ही नहीं है, मगध से शुरू किया है। चूंकि महाजनपद आप युग पढ़ेंगे तो 16 महाजनपद युग हैं। भारत में जब पहली बार सम्राट शब्द हम कहेंगे वो महाजनपद युग में दिखाए। भारत में साम्राज्यों का इतिहास शुरू हुआ महाजनपदा युग से, जिसका सबसे शक्तिशाली महाजनपद था मगध, और इसलिए मगध में साम्राज्य की स्थापना हुई। आपको इसे पढ़ना है। यहां पर आपको हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश, 3 वंश को पढ़ के समझना है। लूसेंट में इनसफिशियंट है, सिर्फ मगध साम्राज्य दिया हुआ है, उसमें भी कमियां हैं। क्राउन में अच्छा दिया हुआ है, अगर आप यूनिक ले सकते हैं तो the best. Page number crown में 22, लूसेंट में 9 और यूनिक में थोड़ा सा एक्सटेंडेड फॉर्म में रहता है तो 44 से 47 पेज पे है। इसके क्वेश्चंस अक्सर आते हैं। पा-, पाटलिपुत्रा की स्थापना किसने की थी, उसके बाद आपको बिंबिसार से क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो नंद वंश में क्वेश्चन आ जाता है कि सिकंदर ने कब आक्रमण किया था, किसके समय आक्रमण किया था, तो ये सब आपको पढ़ना चाहिए। दूसरा है देखिए टॉपिक क्रिप्स मिशन और कैबिनेट मिशन। देखिए current में, मॉडर्न हिस्ट्री में हमने इस बार दो छोटे टॉपिक्स लिए हैं, बहुत शानदार टॉपिक है ये। क्रिप्स मिशन और कैबिनेट मिशन को अच्छे से आपको पढ़ना है। अगर आपको बुक में ये नहीं अच्छे से मिल रहा है तो आप इसे नेट से सर्च कर करके इसके बारे में डिटेल्स लें। आपको क्रिप्स और कैबिनेट मिशन को समझ लेना है, इससे हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। ये आपको पेजेस नंबर दिए जा रहे हैं क्राउन, लूसेंट और यूनिक के। उसके बाद देखिए लूसेंट में क्रिप्स मिशन है ही नहीं, एक बात जान लें आप, लूसेंट में क्रिप्स मिशन नहीं है, कैबिनेट मिशन है, तो आप उसमें नेट का हेल्प ले सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन, जो तीसरा टॉपिक है वो है ज्योग्राफी से। ज्वालामुखी आज हमने लिया है टॉपिक।
ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का पार्ट है, यानी विश्व भूगोल का, जिसमें आपको ज्वालामुखी पढ़ना है, कितने प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं, सबसे ऊंचा, सबसे विशाल, सबसे बड़ा, किस महादेश में कौन सा ज्वालामुखी है, सक्रिय ज्वालामुखी कौन है, डेड ज्वालामुखी कौन है, सुषुप्त कौन है। तो ये आपको पेज नंबर दिए जा रहे हैं, क्राउन, लुसेंट और यूनिक तीनों के, आप इस पे देखेंगे। उसके बाद आइए, याद रखें भारत में भी दो ज्वालामुखी हैं, कहाँ है ये आपको समझना चाहिए। आज का चौथा, अनुसूचित जाति और जनजाति। हम लोगों ने एससी किया था, शेड्यूल्ड कास्ट, आज शेड्यूल्ड ट्राइब करेंगे हम लोग। आपको इसमें दो कैटेगरीज में पढ़ना होगा। एक तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा जनजाति है, सबसे ज़्यादा प्रतिशत में। उसके बाद आपको इसके अगल-बगल ही आपको पेजेस में मिल जाएंगे, पढ़ना है आपको कि अलग-अलग राज्यों में कौन-कौन सी जनजातियां हैं। सेंटलीज, जारवा, ये सब कहाँ है, हरियाणा में कौन, क्या कोई जनजाति है, क्या उत्तर प्रदेश में कोई जनजाति है, ये सब आपको तो जानना है। भील, गोंड, ये सब। उसके बाद आ जाइए साइंस के दो क्वेश्चन, दो टॉपिक्स। कोशिका सेल, देखिए ये बड़ा टॉपिक है, लेकिन इससे एक प्रश्न आप मान के चलिए कि आना ही आना है, इतना इंपॉर्टेंट है ये। ये कोशिका सेल आपको पढ़ना है। सेल के अंदर आपको माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम, उसके बाद केंद्रक इसका जो है वो सब आपको कोशिका झिल्ली, तो ये डिटेल्स आप इससे पढ़ने का प्रयास करेंगे। आप सेल डिवीज़न नहीं भी पढ़ सकते हैं, अभी आप कोशिका विभाजन छोड़ सकते हैं, लेकिन आप इसको कोशिका के अंदर का डिटेल्स, एक कोशिका जो कि जीवन की आधारभूत इकाई है, उसके कौन-कौन से पार्ट्स हैं, किसे हम लोग power house of the cell कहते हैं, सेल के अध्ययन को क्या कहते हैं, आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं, ये सब आपको इसमें पढ़ना है। यहाँ पर तीनों बुक्स के पेजेस नंबर दिए जा रहे हैं। एक बार bpsc में क्वेश्चन आया था कि कोशिका का दिमाग कौन है, यानी केंद्रक के बारे में पूछा था। अब आइए नेक्स्ट केमिस्ट्री से है एटॉमिक स्ट्रक्चर, परमाणु संरचना। ये बड़ा टॉपिक है लेकिन कंसाइज फॉर्म में भी दिया हुआ है बुक्स में, आप पढ़ेंगे। इसमें आप एटम, आपको इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पढ़ेंगे, उनके साइज पढ़ेंगे, उन पर आवेश कौन सा नेगेटिव पॉजिटिव ये सब पढ़ेंगे, उनका मास क्या है ये सब जानने का प्रयास करेंगे। उसके बाद आप आइसोटोप, आइसोटोन, आइसोबार पढ़ लेंगे। यहाँ पर बस इतना आप पढ़ें, आप बंधन आप नहीं पढ़ेंगे, केमिकल बॉन्डिंग इसमें आप नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ परमाणु संरचना पढ़ें। बोरबरी योजना पढ़ लेंगे, डाल्टन ने क्या कहा था, ये सब आपको पढ़ना चाहिए। शॉर्ट में है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है इसमें, आप शॉर्ट में पढ़ लें। पंचायती राज, पॉलिटी में देखिए पंचायती राज हम लोग करेंगे।
पंचायती राज का मतलब यह हुआ कि स्थानीय शासन, गांव से शासन की शुरुआत की प्रक्रिया शुरू हुई उन्नीस सौ उनसठ में। तो आपको ये लोकल गवर्नमेंट पढ़ना है, किस तरह से भारत में पंचायती राज अलग-अलग क्षेत्रों में देश के काम कर रही है, उसके कौन-कौन से स्तर हैं, कौन-कौन से लेवल हैं, जो त्रिस्तरीय, कहीं कहीं दो स्तरीय, कहीं चार स्तरीय भी है। तो ये सब आप समझने का प्रयास करेंगे। कौन-कौन सी कमेटी ने, Balwant Rai, Ashok Mehta, JVP Rao, M L Singhvi, ये सब कमिटीज़ हैं, इनके बारे में आप पढ़ेंगे, क्या रिकमेंडेशन इन्होंने किए। और चौहत्तरवां, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो अमेंडमेंट्स हैं 73, 74, इसे भी आप पढ़ने का प्रयास करेंगे। उसके बाद देखिए आ जाता है इकोनॉमी में हमने आज भारतीय कृषि यानी इंडियन एग्रीकल्चर लिया है। अब इसमें क्या पढ़ेंगे, हम लोगों ने ग्रीन रिवॉल्यूशन किया है, यहाँ पर भी देखिए ग्रीन रिवॉल्यूशन आएगा। आप इंडियन एग्रीकल्चर में खरीफ फसल, रबी फसल, जायद फसल, ये तीनों आप पढ़ेंगे, कब बोया जाता है, कब काटा जा सक जाता है। दूसरी बात, खरीफ फसल के सारे कैटेगरीज आप पढ़ेंगे, कौन कौन सा खरीफ फसल है, कौन कौन सा रबी फसल है। कैश क्रॉप को यहाँ पर पढ़ने का प्रयास करेंगे कि नकदी फसल कौन सी है। उसके बाद आपको ग्रीन रिवॉल्यूशन आएगा और ऑपरेशन फ्लड आएगा। दूध की क्रांति के लिए जो श्वेत क्रांति हुई, व्हाइट रिवॉल्यूशन, उसे ऑपरेशन फ्लड कहा जाता है। तो उसमें क्या-क्या हुआ वो आप पढ़ने का प्रयास करेंगे, कौन साइंटिस्ट थे। और साथ में ट्राइफेड, नाइफेड, इस तरह की सहकारी जो कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके बारे में भी पढ़ने का प्रयास करेंगे। उसके बाद देखिए इसके पेजेस नंबर यहाँ पे दिए जा रहे हैं। और उसके बाद आप देखिए एग्रीकल्चर में यूनिक में पूरा एक बहुत बड़ा आपको 70 पेजेस का है, तो यूनिक में हम यहाँ पर पेजेस नहीं बता रहे हैं। आप सिर्फ खरीफ फसल, जायद फसल, कैश क्रॉप, ग्रीन रिवॉल्यूशन और ट्राइफेड, नाइफेड और ऑपरेशन फ्लड, इतना पढ़ लें। नवा नंबर देखिए जीके का है, ये हम लोग करते आ रहे हैं। भारत में पहला महिला पुरुष ये सब हम लोगों ने किया। अब वर्ल्ड में, वर्ल्ड में सबसे बड़ा, सबसे लंबा, सबसे ऊंचा, यह आप पढ़ेंगे। सबसे ऊंचाई पर कौन सा ज्वालामुखी है, सबसे बड़ा ब्रिज कहाँ है, सबसे बड़ा पुल कहाँ है, सबसे बड़ा महादेश कौन है, इस तरह से सबसे बड़ा, आप सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो ये सब आप पढ़ेंगे। ये तीनों के पेजेस नंबर यहाँ पर दिए जा रहे हैं। उसके बाद bihar पे आइए, दसवां टॉपिक bihar पॉलिटी आज हम लोगों ने लिया है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे आपको अच्छे से पढ़ना है। ये bihar की राज व्यवस्था, आज हम लोग पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ bihar पढ़ेंगे, जिसमें एग्जीक्यूटिव कार्यपालिका सिर्फ पढ़ेंगे, सिर्फ कार्यपालिका यानी राज्यपाल, मुख्यमंत्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। bihar में पहले राज्यपाल कौन थे, पहले भारतीय राज्यपाल कौन थे, कौन पहले मुख्यमंत्री थे। पिछली बार आया था देखिए, जो पासवान जी हमारे पहले दलित मुख्यमंत्री थे।
उन पर प्रश्न आया था कितनी बार वो मुख्यमंत्री रहे। तो इस तरह से क्वेश्चंस में आपको मुख्यमंत्री, राज्यपाल के कैटेगरीज को आप देखेंगे। और लास्ट में आप देखेंगे जनगणना 2011 हम लोग रेगुलर कर रहे हैं, ये आपके बड़े काम का है, इसे आप ध्यान से करें। अनुसूचित जनजाति एसटी आज हम लोग कर रहे हैं। आपको इस 4 नंबर टॉपिक में भी हम लोग अनुसूचित जनजाति लिया है, लेकिन यहाँ पर 2011 की जनगणना के तहत हम लोग करेंगे। याद रखें, जो चौथा ज्योग्राफी का फोर्थ हम लोगों ने लिया था अनुसूचित जनजाति, उसमें राज्यों में अनुसूचित जनजाति आपको पढ़ना है, कहाँ कहाँ कौन सी जनजाति है। लेकिन 2011 की जनगणना में आपको देखना है कि भारत में कहाँ मैक्सिमम है, कौन सा राज्य जहाँ जनजाति है, ये आपको प्रतिशत में कहाँ है, सबसे कम है, ये जानना है। यहाँ पर पेज नंबर दिए जा रहे हैं, तो ये आप पढ़ लें, तीनों के पेजेस नंबर दिए जा रहे हैं। तो इस तरह से ये 10 टॉपिक्स आज आपको दिए जा रहे हैं। बड़े टॉपिक्स हैं, 2 दिन आपको टाइम मिल रहा है, कल आपको एक्स्ट्रा दिन मिलेगा। आप संभव हो तो लूसेंट या क्राउन के ऑब्जेक्टिव वाला गाइड से ऑब्जेक्टिव भी ज़रूर बनाएं इन टॉपिक्स के, और इस पर हम तो आपसे टेस्ट लेंगे ही, लेकिन हमारी सीमाएं हैं, इसलिए सब जगह हम नहीं जा सकते, जंप नहीं कर सकते, इसलिए हम आपको कुछ चीज़ों में गाइड कर देते हैं और जहाँ तक संभव होता है हम आपको टेस्ट लेकर भी आते हैं और कुछ टॉपिक्स को भी हम लोग डील करते हैं। तो यहीं पे इन टॉपिक्स को आज रोकेंगे। नेक्स्ट टॉपिक में फिर 10 टॉपिक्स आएगा। इस बीच आज से एक सप्ताह current आपका चलेगा 30 क्वेश्चंस सिर्फ current पे, ताकि आपको पता चले कि current के टॉपिक्स किस तरह से करने हैं, किस तरह के प्रश्न आते हैं। तो आज यहीं पर रोकते हुए आपसे विदा लेंगे। नेक्स्ट एक बड़ा टॉपिक, अच्छा टॉपिक जल्दी लेकर आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक अपना ध्यान रखें, मेहनत करते रहें, लेबर करते रहें और निराश नहीं हों। निराशा से बचना है, इसलिए कि लेबर करके हर निराशा को दूर किया जा सकता है, मेहनत से और समझ से और अपने ऊपर आत्मनियंत्रण रखें। टेक केयर, अपना ध्यान रखें, मुझे इजाज़त है।